मैं राजवीर क्लेयर मानवी का संगठन हरियाना की तरफ से आपको सुवे की नोस्ते गुड मोर्निंग इस संस्था के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ यह संस्था किसी भी विशेश जाती धरम या संपरदाई के लिये कारिया नहीं करती इस संस्था का उदेश्य है नैशनल इंटिग्रेशन राष्टी एक्ता की भावना पैदा करना सिख्या के एक सेत्र में खेलों के एक सेत्र में प्रयावर्ण से स्वंदित विश्यों में यह संस्था में तमपोर्ण कारिया कर रही है इस संस्था का उदेश्य है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी जाती धरम का इसमें सदस्य बन सकता है यह किसी विशेश जाती के लिए विशेश धरम के लिए नहीं है इस संस्था का उदेश्य है सबको एक साथ लेकर चलना है जानातर संस्थाई किसी लिम्टेड विश्य से रिलेटिड रहती है लेकिन इस संस्था का उदेश्य है सबको साथ लेकर चलना है जो भी व्यक्ति राष्ट और समाज के लिए अच्छा करना चाहता है वह किसी भी जाती धरम का हो वह इस संस्ता का स्थे बन सकता है हमने खेलों के क्सित्र में एक मानोवी कास खेल समीती का निर्मान किया है जिसने 10-11 अक्तुबर को भी एक वालिवाल की टूर्णामेंट परत्योगिता कराई थी जो जिलास्तर की पंचायत की टीमें थी उन्होंने इसमें हिस्सा लिया सभी खिलाडियों में इसमें अच्छा परदर्शन किया मैं अपनी सस्ता के तरफ से उन सभी खिलाडियों का टीमों का उनके कफ्तान का सब का अविनंदन और स्वागत करता हूँ कि उन्होंने इस टूर्णामेंट को सफल बनाने में अपना महतंपूर्ण योगदान दिया इसके साथ जो मानविका संगटन की खेल समीती थी मैं उनका भी और जिन जिन सरपच महत्यों ने इस टूर्णामेंट को सफल बनाने में योगदान दिया था मैं उन सब का भी जिवाविनंदन और स्वागत करता हूँ अब इस संस्था के दुआरा साथ वै आठ नमबर को राजिके वरिष्ट मादिमिक स्कूल लाडिकला में एक कबड़ी की परत्योगिता नैसलन कबड़ी की परत्योगिता होने जा रही है जिसमें जिला यम्ननगर की पंचायत की कोई भी टीम हिस्सा ले सकती है और इसमें किसी भी एश्ट्रा प्लेयर को खेलने की इजाज़त नहीं होगी तो कोई भी जिला यम्ननगर की पंचायत की टीम इसमें हिस्सा ले सकती है और इसमें हमने पहला प्राइस एकत्तर सो रुपे रखा है और दूसरा प्राइस एक्यावन सो रुपे रखा है और तीसरा प्राइस जो है हमने कत्ति सो रुपे रखा है और इसके साथ साथ इस प्रतियोगता में रेस का भी जो है अयोजन किया गया है जिसमें 200 मीटर, 400 मीट और सोड़ा सो मीटर्स की जो है दोड लगे इसका मुख्य विदेश से है कि जो भी बच्चे आर्मी या पुलीस के लिए जो है त्यारी कर रहे हैं उनको भी इस परत्योगता में जो है हिस्सा लेने का मौका मिलेगा और वो ज्यादा लगन और मेनत से जो है अपने कंपिटिशन की तरफ परत्योगता की तरफ जो है ध्यान देंगे इसलिए मेरा सबसे यह मिनरम निवेदन है कि इस टूर्नेमेंट को सफल बनाने के लिए सभी खिलाड़ी ग्रामवासी और इलाके के सर्पंच मोहद्यों से मेरी प्रातन है कि वे इस कार्यकरम को सफल बनाने क के लिए अपना योगदान दें और इसके बाद इस सस्था का अगला जो कदम है दिसंबर में योग प्रत्योगिता जिलास्तर की योग प्रत्योगिता राजगेवरिष्ट मादमी स्कूल लाड़ी कला में ही क्राई जाएगी जिसमें अलग-अलग ग्रूप्स होंगे बच् ऐसा लेने का मौका मिलेगा क्योंकि आज के दोर में जो क्रोना काल्चर है इसमें अपने स्रीर को सवस्थ रखने के लिए फिट रखने के लिए खेल वयाम और योग की बहुत जुरूरत है इसलिए इस संस्था ने यह बेड़ा उठाया है कि ग्रामिनिक सित्र में और सहरी औफब और जो योग के माद्धम से भी अपने स्रीर को स्वस्थ रखना चाते हैं, उनको भी इस संस्ता के दो़ारा बढ़ावा दिया जाएगा, और उनको पुरा अफब सर मिलेगा अपनी परतिभा दिखाने का, इसलिए जो जो भी संस्ता के कारियकरम हैं, इस संस्ता कारिय करम कोई limited नहीं है किसी विशेश धरम और जाती के लिए नहीं है यह सब के लिए है कोई भी व्यक्ति इस संस्ता का सदस्या बन सकता है यदि कोई व्यक्ति संस्ता का सदस्या बन सकता है बनना चाता है या इस संस्ता को सहोग करना चाता है तो मेरा नंबर असी पानसो चानवी तेई एकसुई क्यामन असी पानसो चानवी और तेई एकसुई क्यामन पर संपर्क कर सकता है जै हिन जै भारत